चाहे कपड़े हो, ग्रोसरीज हो, दवाईया हो, या हो कोई भी घर का अन्ने समान, और आपको चाहिए हो इंस्टेंट डिलीवरी, अभी डाउनलूड करिए बिग ब्लिस एप, बिग ब्लिस एप पहुचाएगा सारा समान, दस मिनिट में, बिग ब्लिस एप है खुशियों क अपनी दुकात, रूख करते हैं यहां से अपनी अगली खबर की तरफ जो निकल के सामने आ रही है, खाद तेलों की, तो विदेशी बजारों में खाद तेल की कीमतों में गिरावट के बीच, दिल्ली तेल तिलहन बजार में गुरुवार को सोयबीन दाना, एवं तिलहन, लूस, सोयबीन डिगम तेल और बिनौला तेल की कीमतों में गिरावट देखने को मिली, वहीं साधारन कारुवार के बीच सरसो एवं मुंफली तेल तिलन, सोईबिन दिल्ली एवं इम्दौर तता सीपियो एवं पामुलीन तेल की कीमतें पूर्व स्तर पर बंद हुई बजा सूतरों ने बताये कि मलेशिय एक्चेंज में लगब दो फीजदी की गिरावट जबकि शिकावव एक्चेंज में डेड़ फीजदी की गिरावट थी सूतरों का कहना है कि विदेशी एक्षेंजों में आई गिरावट के बाद स्थानी तेल तिलनों के भाव में भी गिरावट आई है सूतरों का कहना है कि सरकार की और से सीपियो, पामुलीन, सोयबीन डिगम, सुरजमुखी जैसे आयात किये जाने वाले तेलों के आयात छुलक में 40-50 सुभे प्रती किलो की कमी की गई है इसके बावजूद विदेशी तेल के भाव अभी भी उचे बने वए है उनका कहना है कि आत्म निर्वरता हासिल करने के लिए देश के अंदर तेल तिलन पैदावार बढ़ाने यी एक मातर रास्ता हो सकता है देश में खादे तेलों की जमाखोरी होने की चिंता भी बेवजा है क्योंकि आयात पर कोई रोक नहीं है और खादे तेलों के भविश्य के आयात अनुबंदों की कीमत मौजूदा दाम के मुकाबले कम है ऐसे में जमाखोरी की संभावना नहीं है क्योंकि देशी तेल तिलन पहले ही बहुत सस्ते बने वई है तो यानि कि विदेशों से जो खादे तेल आयात हो रही है फिलाल बजार की हलचल में अभी के लबस्त नहीं मुझे दीजे अजाज़त नमस्कार कोरोना के इस दौर में आपको नहीं जानावार बिग ब्लिस पहुंचाएगा सारा समान आपके घर दस मिनट के अंदर तुरंट डाउनलोड करें बिग ब्लिस एब खुशियों की अपनी दुकार